हाई दियर फ्रेंट्स वेल्कम टो माई चैनल अग्री कल्चिरल साइंसेज विदा लोग दिवेदी आज हम बात करेंगे फार्मिंग सिस्टम एंड सस्टेनबल एग्री कल्चर से रिलेज़ेट कुछ इंपॉर्टेंट के बारे में जो की काफी इंपॉर्टेंट हैं एग्री इंटेंसिटी ओफ मेस तोर्या उर्द इस थ्रीहंड़ परसंट नेस्ट वेशन सी एस डबलू सी आर्टी इए विच सेंट्रल स्वाइल एंड वाटर कंजर्वेशन रिशर्च एंड ट्रेनिंग इस्टिट्यूट यह कहां पर लोकेटेड है देरादून उत्राखंड पर आई आई एफसर लोकेटेड एट अच्छा आई आई एफसर पहली बात तो होता क्या है इसका फुल फॉल फॉर्म क्या है इंडिया इंस्टिट ऑफ फार्मिंग रिशर्च इंस्टिट्यूट है यह जो कि कहां पर है जमाल उलापूर उत्तर प्रदेश में है ब्लू रिव किस चीज से समंदित है वह फिस से समंदित है फिस से रिलिटेड है ब्लू रिवल्यूशन और वैम इस्टैंस फॉर वैम क्या है वैस्कुलर अर्विस्कुलर माइको राइजा यह एक बायो फर्टिलाइजर होता है आईजी एफएराई इंडियन ग्रासलें और इस इंस्ट करते हैं तो और गानिक फार्मिंग को हम लो इंपूट फार्मिंग भी कहते हैं डिप्रेटिट्टिव ग्रोइंग ऑफ सेम सोल क्रॉप ऑन असे लैंड फार पर प्र्टिकुलर पीडिड ऑफ ताइम इस मोनो कल्चर मोनो में सिंगल अंड कल्चर में कल्टिवेशन तो लेकिन किस क्रॉप में यूज होता है लेकिन किस क्रॉप में यूज होता है लेकिन किस क्रॉप में यूज होता है इन यूरिया कंटेंट नाइट्रोजन एंड बायोरेट इस यूरिया में नाइट्रोजन एंड बायोरेट का क्या परसेंटेज होता है उसके कंपोजिशन मे तो nitrogen 46% and by rate 1% होता है gypsum is used for the reclamation of gypsum किस soil के reclamation के लिए use किया जाता है तो saline soil के reclamation के लिए हम gypsum का use करते हैं rotation intensity of mace potato wheat की क्या होगी 300% होगी जैसा कि मैंने बताए कि rotation intensity को मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको समझाओंगा rotation intensity कैसे हम decide करते हैं किसी भी crop की murate of potas contains murate में कितना potas होता है 60% potas होता है lime is used for the reclamation of soil lime अभी हमने बात किये थी कि gypsum हम किस soil के reclamation के लिए use करते हैं और अब हम जानते हैं कि lime को किस soil के use के reclamation के लिए हम use करते हैं तो acidic soil को reclaim करने के लिए हम lime का use करते हैं agro climatic zones in India कितने agro climatic zones हमारे इंडिया में हैं तो 15 इंडिया में हैं और उत्तर प्रदेश में 3 हैं so thank you friends for watching the video and do share and subscribe my channel to get updated from all agricultural knowledge thank you